हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel airforcenavystudy पर। तो देखिए जो कैंडिडेट्स x y group की तैयारी कर रहे हैं और आपको पता है कि मार्च में कोविड नाइन्टीन की वजह से आपका जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन्ड हो चुका था, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि दो कंडीशंस आपके सामने हैं। एक सी डैक के बारे में कुछ नया अपडेट यहाँ पर आया है जो कि सितंबर से एग्ज़ाम से संबंधित है, और इससे पहले पता है कि आपके सामने एक नोटिस है जो सी डैक का पहले वायरल हो रहा था, zero one two zero one intake के लिए था, जिसमें सबसे पहले हम बात करें सभी कैंडिडेट्स का तो आपका मॉक जो अवेलेबल था ग्यारह से तेरह जुलाई तक। मेन जो आपका यानी कि जो आपका एग्ज़ाम होने वाला था वो चौदह से बीस जुलाई तक दो हज़ार इक्कीस था, ठीक है। और इसके साथ ही ये आपके सेंटर पर से संबंधित है कि एज सून एज पॉसिबल हो तो इस समय कौन-कौन से सेंटर है जहां पर आपके एयरफोर्स के आईएफ के एग्ज़ाम है x y group के कराए जा सकते हैं। अब ये नोटिस आपका वायरल हुआ, लेकिन इससे संबंधित कोई भी अपडेट इंडियन एयरफोर्स ने ऑफिशियल नहीं दिया। दूसरी कंडीशन में अब जो सी डैक की तरफ से, से या फिर जो भी हम कह सकते हैं बनाया हुआ जो भी I F star से संबंधित जो भी आपका अवेलेबल हो रहा है उसमें आपका मेन दिया गया है कि बीस से छब्बीस सितंबर तक, ठीक है। और दूसरी कंडीशन में बफर आपका सत्ताईस सितंबर को है और मॉक आपका सत्रह से उन्नीस सितंबर तक अवेलेबल रहेगा। यानी कि आप कह सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम सीधा है वो सितंबर में इस नोटिस के अनुसार दिखाया गया है। लेकिन अब जब इंडियन नेवी की सॉरी जब इंडियन एयरफोर्स की ऑफिशियल साइट की तरफ हम विजिट करते हैं तो आपको कुछ इंटरफेस है वो यहाँ पर देखने को मिलेगा कि कोई भी अपडेट है वो इंडियन एयरफोर्स ने अभी फ़िलहाल ही फ़िलहाल में कोई नहीं दिया है, सिर्फ पीएसएल से संबंधित अपडेट दिया है। हाँ ये है कि पीएसएल का जब आपका अपडेट क्लियर हो जाएगा तो उसके बाद ज़रूर आपका airforce x Y group exam से संबंधित आपको इम्पोर्टेंट अपडेट देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर पहला जो इम्पोर्टेंट यही था कि आपका जुलाई में बताया गया था, सेकंड में आपका सितंबर में बताया गया है और इंडियन एयरफोर्स की ऑफिशियल साइट पर कोई भी अपडेट आपका नहीं है। तो अभी आप अपना एग्ज़ाम है वो जुलाई में ही माने, ठीक है। ये जो सितंबर वाला पोर्शन है इसके बारे में हम बात करें तो सितंबर में तो आपका सेकंड, सेकंड बैच है वो स्टार्ट हो जाता है इंडियन एयरफोर्स का, ठीक है। तो इसको अभी क्लियर नहीं मान ले। कुछ कैंडिडेट्स कह रहे थे कि इंडियन एयरफोर्स की है वो रैली यहाँ पर होगी, ठीक है। तो रैली अभी कोई चांस नहीं है कि इंडियन एयरफोर्स आपकी रैली कराए, ठीक है। तो वो जुलाई में ये हाँ ये कंफर्म है कि आप जुलाई तक आपका एग्ज़ाम मानकर चलें कि जुलाई के लास्ट वीक में आपका एग्ज़ाम है वो हो सकता है। ये ना मानिए कि ठीक है, क्योंकि ये आपके बाद में जो नोटिस है वो इनकी कॉपी होकर वायरल होने जाते हैं जो कि फेक माने जाते हैं। रियल नोटिस अभी इंडियन एयरफोर्स की साइट पर ही आपको वेट करना है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।